हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम मॉर्फोलॉजी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट्स के topic position of floral parts on thalamus concept को अंडरस्टैंड करने वाले हैं। तो Thalamus पर जो फ्लोरल पार्ट्स उनकी पोजीशन के बेस पर हम कितने टाइप्स के फ्लावर बता रहे हैं, ठीक है, तो इस चीज़ को हम यहाँ पर अंडरस्टैंड करेंगे। तो यहाँ पर थ्री टाइप्स मेनली हम पढ़ेंगे, हाइपोगाइनस, पेरीगाइनस, एपीगाइनस। और टोटल ये कॉन्सेप्ट एनसीईआरटी पर बेस्ड है और साथ में इस कॉन्सेप्ट को आप सिर्फ और सिर्फ एक ही फ्लो चार्ट की हेल्प से समझ जाओगे, ठीक है। तो यहाँ पर समझते हैं, सबसे पहले फ्लावर की बात करते हैं और यहाँ पर थ्री टाइप्स इनके मेंशन हैं और वो थ्री टाइप्स कौन से हैं, हाइपोगाइनस, पेरीगाइनस और एपीगाइनस। हाइपोगाइनस का डायग्राम ये रहा, ठीक है। पेरीगाइनस के टू डायग्राम्स हैं, ये दोनों पेरीगाइनस को रिप्रेजेंट करते हैं और लास्ट वन हमारे पास ये है एपीगाइनस। ओके, नेक्स्ट वन यहाँ पर अब हम टॉपिक वाइज समझ लेते हैं हाइपोगाइनस को कैसे अंडरस्टैंड करेंगे। तो सबसे पहले आप फोकस करिए यहाँ पर डायग्राम पर। डायग्राम में आप क्या देख रहे हैं, ये जो स्मॉल पार्ट है इसे कैलिक्स बोल रहे हो आप, ये जो कलर्ड पार्ट है इसे कोरोला बोल रहे हो आप, और ये जो येलो पार्ट है ये आपका क्या है, एंड्रोसियम, और ये जो मिडिल में पोर्शन है ये क्या है, गाइनोसियम है, ठीक है। हम पहले ही कुछ प्रीवियस वीडियोस के हेल्प से फ्लोरल पार्ट्स को पहले ही समझ चुके हैं, तो इसमें तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए आपको। नेक्स्ट वन, उसके बाद अब हम बात करते हैं हाइपोगाइनस का मीनिंग क्या है। हाइपोगाइनस मतलब अगर आपने डायग्राम देखा तो आपने क्या देखा डायग्राम में कि जो गाइनोसियम का पार्ट है वो अबव है और जो भी पार्ट्स हैं दूसरे फ्लोरल पार्ट्स हैं वो गाइनोसियम के बिलो साइड से अराइज हो रहे हैं, ठीक है। तो फर्स्ट पॉइंट हमारा यही हो जाएगा कि gynoecium present above all other floral parts, हर एक फ्लोरल पार्ट्स गाइनोसियम के बिलो साइड से अराइज हो रहा है और गाइनोसियम कहाँ प्रेजेंट है, अबव साइड में प्रेजेंट है। जब गाइनोसियम अबव है मतलब ओवरी भी इसकी अबव है, तो ऐसी ओवरी को हम क्या बोल देते हैं, सुपीरियर ओवरी बोल देते हैं, ठीक है। तो हाइपोगाइनस कंडीशन में सुपीरियर ओवरी होगी। और दूसरे फैक्ट, इनका एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, तो इनका एग्जाम्पल ब्रिंजल और चाइना रोज। तो ये दोनों ही फ्लावर आप लोगों ने देखे हैं तो कोई भी अंडरस्टैंडिंग में प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये तो टाइप हो गया हमारे हाइपोगाइनस का। नेक्स्ट वन हम अंडरस्टैंड करते हैं पेरीगाइनस, जो कि हमारा सेकंड टाइप है यहाँ पर। तो पेरीगाइनस की अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो पेरीगाइनस में फिर से हम लोग डायग्राम पर ही फोकस करते हैं। आप डायग्राम में क्या देख रहे हैं, ठीक है, डायग्राम पे आपने फोकस किया, डायग्राम में आप क्या देख रहे हैं कि ये गाइनोसियम का जो ओवरऑल पार्ट है ये सेंटर में प्रेजेंट है, ठीक है, ये सेंटर में प्रेजेंट होगा और जो दूसरे फ्लोरल पार्ट्स हैं, ठीक है, वो इसके सेंटर से ही कहीं ना कहीं अराइज हो रहा है। अगर आप यहाँ पर देखें तो ये गाइनोसियम है और दूसरे फ्लोरल पार्ट्स इसके हाफ हाफ पोर्शन से अराइज हो रहा है, मतलब ना तो बिलो साइड से और ना ही अबव साइड से अराइज हो रहा है। तो यहाँ पर अगर हम फर्स्ट पॉइंट पर फोकस करें तो क्या है, gynoecium present at the centre and other parts almost at same level. और क्योंकि यहाँ पर हाफ पोर्शन से अराइज हो रहा है तो ऐसी ओवरी को हम क्या बोल देते हैं, ओवरी हाफ इंफीरियर, मतलब यहाँ पर हाफ इंफीरियर ओवरी है, ठीक है, बिलो है हाफ, तो इस वजह से ऐसे टाइप को हम क्या बोलते हैं, पेरीगाइनस बोलते हैं। और पेरीगाइनस के एग्जाम्पल्स की अगर हम बात करें तो इनके एग्जाम्पल हो जाएंगे प्लम और दूसरा एग्जाम्पल हो जाएगा रोज़। तो रोज़ का फ्लावर आप लोगों ने देखा ही है, तो ये हो गया पेरीगाइनस। देखिए क्वेश्चन पूछा जा सकता है, आपसे पूछा गया कि रोज़ की ओवरी कैसी होती है, तो आप क्या बताएंगे, हाफ इन्फीरियर होती है। फिर या फिर पूछा गया कि जो रोज़ का फ्लावर है उसमें कैसा Thalamus की पोजीशन कैसी है floral पार्ट्स की, तो क्या आंसर हो जाएगा आपका, पेरीगाइनस हो जाएगा। तो ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं। नेक्स्ट वन लास्ट टॉपिक की बात करते हैं जो कि है हमारा एपीगाइनस। एपीगाइनस का मतलब क्या है यहाँ पर, तो एपीगाइनस में फिर से हम लोग डायग्राम पर फोकस करें अगर, तो आप देखिए यहाँ पर ये जो आपका गाइनोसियम का पार्ट है वो कहाँ है, आपको बिलो साइड में दिख रहा है, ठीक है, गाइनोसियम बिलो है, और जो दूसरे floral पार्ट्स हैं वो आपको कहाँ से, इसके ऊपर से राइज होते हुए दिखाई दे रहे हैं, ओरिजिनेट होते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो अगर हम यहाँ पर फर्स्ट पॉइंट पर फोकस करें तो हमारा फर्स्ट पॉइंट क्या हो जाएगा, ओवरी इनक्लोज्ड बाय Thalamus. जो ओवरी है वो Thalamus से इनक्लोज्ड है, ये देखिए इनक्लोज्ड है, and get fused with it, और उससे फ्यूज्ड है Thalamus से। Next other parts above ovary, और जो दूसरे floral पार्ट्स हैं वो ओवरी के अबव से अराइज हैं। तो सिंपल सी बात हो जाएगी यहाँ पर, ऐसी ओवरी को हम क्या बोलेंगे, इन्फीरियर ओवरी, ठीक है, इन्फीरियर पोजीशन है ओवरी की। तो ये कंडीशन होती है एपीगाइनस के। और इनके एग्जाम्पल्स क्या हो जाएंगे, तो इनके एग्जाम्पल हो जाएंगे गुआवा और सेकेंड वन एग्जाम्पल हो जाएगा कुकुम्बर। तो ये थे थ्री टाइप्स जो कि Thalamus की पोजीशन के बेस पे हमने floral पार्ट्स को बोला, और hypogynous, perigynous, epigynous. Hopefully students की आपको भी ये सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो गए होंगे और आपको position of floral parts on thalamus में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। So thank you.